रजीज खान ये कोई मास्टर स्ट्रोक दिखता है आपको सियासी फैसला दिखता है आला कि अखिलेश जी तो कह चुके कि आपकी रैली देखकर पीम मोदी और बीजेपी डर गए इसलिए ये सब हो गया लेकिन क्या इसका असर यूपी चुनाव पर पड़ेगा इस फैसले का आपको लगता है देखे सुसांत जी अभी में आपके चैनल पे ये हैडलाइन चल रहा है सब मास्टर स्ट्रोक है बीजेपी का ये बीजेपी का मास्टर स्ट्रोक नहीं पड़ा है पहले तो ये समझे आप आप चैनल पे तो नहीं चल रहा है सर मास्टर स्ट्रोक हमारे पर ये चेंज करा दूगा आप नहीं चला है वैसे मेरे प्रोड्यूसर कह रहे नहीं चला है आपने कोई और वाला देख लिया होगा लेकिन जब रात रात भर रत चलेगा हालात बदलेंगे जनसाइलाब उमड़ेगा तो ऐसे बदलाओं की तो उमीद हाई है आज जो यह एहनकार और जो यह निरंकुस सरकार है आप देखिए इस बात को कि यही सरकार इसके फाइदे गिना नहीं कितने किसानों की मिर्तु हो गई, कितना किसान सहीद हो गया और यही मानिये मोदी जी किसान सहीद हुआ, किसानों पर गोलियां चली, गाडियां चला जी गई एक ट्वीट तक नहीं किया, सरधान जली तक अर्पित नहीं किया अचानक हिर्दे परिवर्तन ये बात समझ में नहीं है ये कितना बड़ा राजनेतिक फैसला है ये देश भी समझ रहा और किसान भी समझ रहा है इसी बात को माननी है अखिलेश यादो जी ने थोड़ी दिन पहले प्रेस कॉन्फरेंस में कहा था ये सरकार जब हिलेगी जब रत यात्रा चलेगा बिजयरत चलेगा उत्तर प्रदेश में बदलाओ आएगा और उबदलाओ दिख राही रदेगा अजीज बाई मेरा एक प्रशन है आपकी और अखिलेश यादव जी की बात अगर मान लूँ कि अखिलेश यादव जी की रत यात्रा में जो जन सैलाब उमड़ा उसको देखकर नरेंद्र मोदी का हैंकार तूट गया और उन्होंने कानून वापस ले लिए तो ये रत यात्रा आपने चुनाव तक रोक के क्यों रखी पहले निकालते दूसरी लेहर में आप लोग घर में बैटे रहें उसके बाद भी बाहर नहीं निकले घर में बैटे रहें ये रत यात्रा निकालने के लिए इंतजार क्यूं किया पहले ही निकालते हैंकार पैले तोड़ देते देखे सुसान जी एक बात आप समझ ले अभी अभी देखे और रहेंकार टूटेगा अभी तो एक रात चला है रत अरे सर मेरा प्रशन है आपने पहले रख्यात्रा क्यों नहीं निकाली आगे आप तोड़ दीजिए इनके रहेंकार को कुछल दीजिए लेकिन पहले निकालते ना किसानों के साथ थे तो सर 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 मैं फिर कह रहा हूँ किसानों से ये मैं आज फिर कह रहा हूँ अखलेश जी ने भी ये बात कहा था किसाब ये किसान बिल वापस होगा पर आपने रत्यात्रा पहले क्यों नहीं निकाली जिससे मोदी जी डर गए आपके इसाथ से आप किसानों के साथ थे तो रत्यात्रा पहले क्यों नहीं निकाली ये पूछ रहा हूँ सर, सर, अरे मेरी बात उसने, ये चुनाओ के बाद ये किसान बिल फिर लागू होगा, फिर इंप्लिमेंट होगा, इब आपको बता रहा हूँ, ये फिर लागू होगा, ये नियत साफ नहीं है, इसलिए हमारी पार्टी ने नारा दिया है, साफ नहीं है इनका दिल, चुनाओ बाद फिर आए ये बिल और चुनाओ बाद फिर ये बिल आए ये ये वैसे ही है जैसे डरा-डरा कर वोट लिया गया था कि नरेंद्र मोधी की सरकार आई तो देश बर के सारे मुसल्मान जैसे कतलो हैं में मार दिये जाएंगे वैसे ही हमेशा सोगता था नहीं लेकिन मुझे अभी भी मेरे प्रश्ट करा जवादीगे मेरे प्रश्ट करा जवादीगे आपने पहले रत्यात्रा क्यों निकाली सर बारा महीने हो गए किसान मर गया ठंडी में गर्मी में जो इस्तितियां पैदा हुई तो अखिलेश यादन ने रत्यात्रा क्यों निकाली है तो पूछ रहा हूँ सर कि आखी रत्यात्रा में एतनी शक्ती थी कि नरेंद्र मोदी का हंकार तोड़ दे तो आप 10 महीने किस बात का इंतिजार कर रहे थे सर समाजवादी पार्टी ही किसानों के अंदोलंग की लड़ाई रही थी कहा लड़ रही दीजार क्या बात कर रहे है कहीं नहीं तेया यह रात्यात्रा कितनी पार निकली मुझे पताईए आपने एलेक्शन का वेट किया कि एलेक्शन आ जाए तब आप निकालेंगे आपको किसान से कोई मतलब नहीं था अगर साफ है नियत मैं आपसे दावा करता हूँ नियत अगर साफ है प्रेंशुगला जी बैटे तो साब एलेस्टी की गारंटी दे दीजे अगर प्रेंशुगला जी को छोड़िए आज उनसे बोलते नहीं बनेगा मैं आपको बोल रहे रहा हूँ मैं आपसे पूछ रहा हूँ आपने रतियात्रा पहले क्यों निकाली ये वाली जिसे पी-म नरेंद्र मोदी का एंकार टूटा आपके पास जवाब नहीं है क्योंकि आप एलेक्शन डवेट कर रहे थे आपके आहिंकार टूटा हिमाचल परदेश से लाजस्थान से पश्चिम बंगाल से और उत्तर परदेश में जवरत चला आज के हालाद बदल चुके हैं और समझ विए कि जो जन सहलाब आज मानिए प्रेशन की तरफ अजे अरोडा जी क्या ये